हेलो एवरिवन, वेलकम टू मैं टेक चैनल और यहां पे हम लोग आज बात करने जा रहे हैं OnePlus Nord के बारे में तो दोस्तो OnePlus Nord launch हो चुका है इंडिया में कल साम साधे साथ बजे काफी कूल launch event था, AR में launch करने वाला पहला smartphone बन चुका है OnePlus Nord तो इसी से regarding हम लोग आज बात करेंगे क्या है उसके specifications, क्या है इसकी pricing और किस कीमत पे यह आया है इंडिया में तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को तो दोस्तो OnePlus Nord launch हो चुका है इंडिया में OnePlus ने काफी hype create की थी इस phone की कि हम लोग वाँपस से aggressive pricing पे value for money वाला smartphone launch करने वाले हैं तो अगर हमें OnePlus का design देखते है Nod का तो काफी simple और classy design निकल के आता है जहाँ पे back side में हमें देखने को मिलता है quad camera setup जो की आता है dual tone LED flash के साथ में और यहाँ पे नीचे आता है OnePlus का logo और सबसे नीचे मिलती है OnePlus की branding अगर हम front side में देखे तो front side पे हमें देखने को मिल जाता है एक 6.44 inches का fluid AMOLED display जो की आता है 90 Hz refresh rate के साथ में और जहाँ पे हम लोग बात करते है buttons और ports की तो हमें देखने को मिल जाता है power button, volume rockers और OnePlus का famous alert slider और ports जो अब हम देखते हैं तो नीचे की side में हमें देखने को मिल जाता है USB type C port, speaker grill और SIM ejector tray यहाँ पे हमें कोई भी headphone jack नहीं देखने को मिलता है तो अगर आपको headphone jack पसंद है तो आपके लिए एक sad news है तो OnePlus ने headphone jack जो है इसमें बिल्कुल भी नहीं रखा है तो overall design की बात करें तो काफी अच्छा और simple design है जो की two color variants में आता है जो की एक है blue color और दूसरा gray color मेरी माने तो gray color में बहुत ज़्यादा classy दिखके आता है लेकिन blue color जो है वो भी काफी refreshing और different color जो है वो माना जाता है तो design की बात करें तो overall काफी simple और beautiful design है इस phone का तो आप बात करते हैं इस phone के display के बारे में अगर हम इसके front में देखे तो हमें मिल जाता है एक 6.44 inches का fluid AMOLED display जो की आता है 90 Hz के refresh rate के साथ में तो इस price point में हमें higher refresh rate वाला display देखने को मिल जाता है यह काफी अच्छा feature है जो की हमारा user experience जो है वो improve कर देगा तो आप हम बात करेंगे इसके camera setup की बारे में तो camera setup जो है दोस्तो OnePlus Nord का OnePlus न ऐसा claim किया था कि हम इसमें flagship level का camera provide करेंगी जैसे की उन्होंने बताया launch event में इसमें हमें मिल जाता है quad camera setup जो की है 48MP main camera उसके बाद 8MP ultrawide camera उसके बाद 5MP depth camera और 2MP macro camera यहां पर हमें देखने को मिल जाता है जो 48MP main sensor है वो उन्होंने सीधा OnePlus 8 से निकालके हमें OnePlus Nord में दे दिया है तो वो ऐसे claim कर रहे है कि इसमें से जो photo आ तो हमें इस 48MP main sensor में मिल जाता है देखने को OIS जो की है optical image stabilization जो की हमें steady और clear images capture करने में help कर जाता है तो इस price point में हमें इस phone में OIS भी देखने को मिलता है जो की काफी एक flagship level का feature है तो इसके साथ cameras की बारे में बात हो गई रियर cameras के बारे में अब बात करते है इसके front cameras के बारे तो आप तक का one class ने दिया हुआ front side पे यह highest megapixel का camera है जो की main camera जो है 32 megapixel का वो आपको normal shots click करने में help करेगा और जो 8 megapixel का camera है वो ultra wide camera आपको 109 degrees का wide view shoot करने में आपको help करेगा तो यह हुआ overall camera का performance camera setup देखते हुए ऐसे लग रहा है कि इससे जो photos खीचे जाएंगे वो काफी decent quality क आएंगे और इसमें हमें वाकई में flagship level के photos देखने को मिल सकते हैं तो दोस्तों आप बात करते हैं हम इसके performance के बारे में यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है Qualcomm Snapdragon 760 5G processor जो की 5G enabled processor है और काफी powerful और power efficient भी है यह processor 7 nanometer के architecture पर based यानि कि बहुत power efficient है यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है UFS 2.1 का support यानि कि इसमें जो आपको performance मिलेगा वो काफी smooth और lag free आपको देखने को मिल जाएगा इसमें तो यह हो गए दोस्तो performance की बात यहाँ पे आप हम लोग बात करते हैं इसके battery के बारे में तो दोस्तो OnePlus Nord आता है 4,115 mAh की battery के साथ में जो की support करता है warp charge 30T को यानि कि अगर आप इस phone को charge को लगाए 0% से तो यह आपके phone को charge कर देगा 0 to 70% सिर्फ 30 मिनिट में यह दोस्तो तो इसमें हमें काफी fast charging देखने को मिल जाती है तो यह भी एक इसका काफी useful feature है कि हमें इस price segment में fast charger OnePlus box में ही दे देता है और आप 0 to 70% इसको सिर्फ 30 मिनिट में charge कर जाते हैं तो दोस्तों यह थे OnePlus Nord के specifications अब हम overall अगर इस phone की बात करें तो यह काफी अच्छा package निगल के आता है जिस price segment पर यह launch हुआ है तो दोस्तों यहां पर हमें इसके 3 variants देखने को मिल जाता है इसका जो base variant है 6GB 64GB वह हमें देखने को मिल जाता है सिर्फ और सिर्फ 24,999 तो मेरे कहाल से यह जो base variant है वो under 25K यह बहुत अच्छा 4 निकल के आता है complete package आता है snapdragon 765 के साथ में आता है इसमें आपको 5G देखने को मिल जाता है AMOLED डिस्प्ले मिल जाती है 90Hz के refresh rate के साथ में 48MP का quad camera setup आ जाता है और इसके साथ हमें देखने को मिल जाता है OIS जो की optical image stabilization है जो की हमें 30,000 के ऊपर जो flagship smartphones आते हैं इन में देखने को मिल जाता है और overall OnePlus का Oxygen OS का smooth experience भी हमें इसमें देखने को मिल जाता है तो दोस्तों आगर हम इसकी बात करें तो इसके 3 variants आते है जो की है base variant 6GB, 64GB जो की आता है 24,999 रूपीज में जो की काफी aggressive pricing है इसमें दूसरा variant आता 8GB, 128GB जो की priced है at 27,999 रूपीज और तीसरा जो variant है जो सबसे higher variant है 12GB, 256GB वाला variant जो की हमें देखने को मिल जाता है 29,999 रूपीज में तो दोस्तों overall मेरे हिसाब से OnePlus Nord एक काफी complete package निकल के आता है और under 30,000 right now ये one of the best smartphone आप इसको consider कर सकते हैं और साथी में आपको OnePlus की brand value भी मिल जाती है जो कि एक काफी बड़ी बात है तो दोस्तों ये था सब कुछ OnePlus Nord के बारे में आप मुझे comment करके बताना ये OnePlus Nord के बारे में आपको क्या लगता है OnePlus Nord की pricing आपको कैसी लगी वो आप मुझे comment section में बता देना और इस वीडियो को like करना, share करना अपने दोस्तों के साथ में और इस चैनल को subscribe करना ऐसे ही upcoming वीडियो के लिए तो दोस्तों बस इतना ही था इस वीडियो में, मिलते हैं आप से अगले वीडियो में, till then have a great day